Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 6 और 7 दिसंबर 2021 के करंट अफेयर्स। सबसे पहले हम हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं discussion. First question is, which municipal corporation will start the campaign to vaccinate stray dogs and adopt them? कौन सा नगर निगम आवारा कुत्तों का टीकाकरण और उन्हें गोद लेने का अभियान शुरू करेगा? तो ये किया जाएगा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन शिमला, यानी कि नगर निगम शिमला द्वारा ये अभियान शुरू किया जाएगा। तो नगर निगम शिमला द्वारा आवारा कुत्तों का टीकाकरण शुरू किया जाएगा और लोगों को एनकरेज किया जाएगा कि लोग उन्हें अडॉप्ट करें। अगर लोग उन्हें अडॉप्ट करेंगे तो उनका रखरखाव भी अच्छे से किया जा सकेगा। इसके अलावा यहाँ आप देख सकते हैं ऑप्शन में 5 ऑप्शन दी गई हैं, तो ये पांचों के पांचों ही नगर निगम है हिमाचल प्रदेश में। सबसे ओल्डेस्ट है हमारा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन शिमला, नगर निगम शिमला। उसके बाद है हमारा नगर निगम धर्मशाला, और अभी 3 लेटेस्ट नए बने हैं, जिसमें से एक है नगर निगम पालमपुर, नगर निगम मंडी और नगर निगम सोलन। तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में अब टोटल 5 नगर निगम हैं, यानी कि 5 म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है। जो शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, सबसे पहले ये शिमला म्युनिसिपल कमेटी हुआ करती थी, जिसका गठन दिसंबर 1851 में किया गया था। इसके अलावा कुछ जगह पर 1852 भी लिखा गया है, तो एग्जाम में एक ही ऑप्शन आएगी, या फिर 1851 या फिर 1852, तो जो भी आएगी उसे टिक कीजिएगा। और पहली बार शिमला म्युनिसिपल कमेटी में इलेक्शन जो हुए थे वो 26 अगस्त 1855 में हुए थे। इसके बाद 31 जुलाई 1871 को शिमला म्युनिसिपल कमेटी को क्लास 1 म्युनिसिपैलिटी बना दिया गया था। उसके बाद 29 जून 1969 को Himachal Pradesh development and regulation act 1968 के अंतर्गत इस कमेटी को कॉरपोरेशन में कन्वर्ट कर दिया गया था, यानी कि इसे नगर निगम बना दिया गया था। हाल ही में जो शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, कुछ वजहों से ये न्यूज़ में रहा, जैसे कि हिमाचल प्रदेश की फर्स्ट अर्बन लोकल बॉडी बन गई है जिन्होंने कि भारत बिल पेमेंट सिस्टम को अडॉप्ट किया है। तो ये ध्यान रखिएगा, जो हमारी शिमला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन यानी कि शिमला नगर निगम है, पहला ऐसा अर्बन लोकल बॉडी बन गई है हिमाचल प्रदेश की जिन्होंने कि भारत बिल पेमेंट सिस्टम को अडॉप्ट किया है। और यहाँ की मेयर हैं सत्या कौंडल, डेप्यूटी मेयर हैं शैलेंद्र चौहान और म्युनिसिपल कमिश्नर हैं Ashish Kohli. As per the claims, which state has become the first state to fully vaccinate 100% of its adult population against COVID-19? दावों के अनुसार कौन सा राज्य अपनी 100% वयस्क आबादी को पूरी तरह से कोविड-19 के खिलाफ टीकाकरण करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो कौन सा बना है? ये बना है Himachal Pradesh. Option B correct answer है। तो दावों के अनुसार जैसा कि ऑफिशियली अनाउंसमेंट की गई है और मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा भी ट्वीट किया गया है कि हिमाचल प्रदेश पूरे भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां की जो भी 18+ की एडल्ट पॉपुलेशन है जो कि एलिजिबल थी कोविड-19 के दोनों डोजेज़ के लिए, उनकी दोनों डोज कंप्लीट कर दी गई है। यानी कि हिमाचल प्रदेश में जितनी भी एलिजिबल पॉपुलेशन थी उन्हें फुली वैक्सीनेट कर दिया गया है। फुली वैक्सीनेट मतलब उन्हें डबल डोज दे दी गई है। इसके अलावा जो फर्स्ट डोज कंप्लीट की गई थी वो अगस्त के एंड में कंप्लीट की गई थी। अगस्त के एंड में हिमाचल प्रदेश की जो एलिजिबल पॉपुलेशन है उन्हें फर्स्ट डोज दे दी गई थी।
The Run for Himachal Marathon, which is a part of the 50th anniversary of Himachal Pradesh statehood, was flagged off at which place? Run for Himachal marathon जो हिमाचल प्रदेश राज्य की 50वीं वर्षगांठ का एक हिस्सा है, किस स्थान पर झंडी दिखाकर रवाना किया गया? तो न्यू दिल्ली में इसे ऑर्गेनाइज किया गया था, तो न्यू दिल्ली में इसे फ्लैग ऑफ किया गया। तो न्यू दिल्ली में हमारे बीजेपी के जो नेशनल प्रेसिडेंट हैं जगत प्रकाश नड्डा, जो कि राज्यसभा के मेंबर भी हैं, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और Union Minister of Information and Broadcasting Anurag Thakur, इनके द्वारा रन फॉर हिमाचल मैराथन इसे फ्लैग ऑफ किया गया। और ये फ्लैग ऑफ कहाँ की गई? ये की हुई न्यू दिल्ली में। देखिए, जितने भी इवेंट इस वर्ष ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं वो सारे के सारे स्वर्णिम हिमाचल महोत्सव के अंदर ही काउंट किए जा रहे हैं, तो इसी इवेंट के वो सारे के सारे पार्ट हैं। और ये स्वर्णिम हिमाचल महोत्सव क्यों ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? क्योंकि हम हिमाचल प्रदेश का स्टेटहुड का 50th anniversary celebrate कर रहे हैं। और ये जो रन फॉर हिमाचल मैराथन था, इसे हिमाचल प्रदेश सरकार, हिमाचल प्रदेश सोशल बॉडीज फेडरेशन और हिमाचल डायस्पोरा जो कि न्यू दिल्ली के NCR reason में रहता है, उनके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। इसके अलावा जो रन फॉर हिमाचल इसे ऑर्गेनाइज किया गया था, तो ये दिल्ली में राजघाट से लेकर राजभवन तक चली। तो ध्यान रखिएगा, दिल्ली में राजघाट से लेकर राजभवन तक ये रन फॉर हिमाचल मैराथन चली थी। Who has been elected as national president of Youth Hostels Association of India? Youth Hostel Association of India का राष्ट्रीय अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो किसे चुना गया है? ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर, जो कि हिमाचल प्रदेश के 21st governor हैं। Where is Indus International University situated in Himachal Pradesh that has been imposed a penalty of ₹3 lakh by Himachal Pradesh Private Educational Institutional Regulatory Commission? Himachal Pradesh में इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी कहाँ स्थित है जिस पर हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्था नियामक आयोग द्वारा 3 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है? तो कहाँ पर है ये इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी? तो ये है ऊना में स्थित। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए, जो हिमाचल प्रदेश का Himachal Pradesh private educational institution regulatory commission है, उसके द्वारा एक कमेटी बिठाई गई थी और इंस्पेक्शन का कार्य चला था इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ में, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी इरेगुलरिटीज़ पाई गई थी। जो भी इनका कार्य था वो अच्छे से नहीं किया जा रहा था, कुछ स्टूडेंट्स के डॉक्यूमेंट वापस नहीं किए जा रहे थे और इन्होंने कुछ एम्प्लॉयज़ को बिना रखे हुए उनको वर्क एक्सपीरियंस दे दिया था। तो इस तरह की इरेगुलरिटीज़ पाई गई इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में। तो अब जो हमारा ये कमीशन है, रेगुलेटरी कमीशन है, उनके द्वारा 3 लाख रुपए का फाइन लगाया गया है इंडस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के ऊपर। और ये यूनिवर्सिटी ऊना जिले के हरोली तहसील के बातू विलेज में स्थित है। तो ये डिस्ट्रिक्ट याद रखिएगा कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ऊना डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इसके अलावा जो हमारा ये कमीशन है उसके चेयरपर्सन है मेजर जनरल अतुल कौशिक।
बात करें इस कमीशन की, यानी कि हिमाचल प्रदेश निजी शिक्षण संस्थान नियामक आयोग की, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, यानी कि संवैधानिक निकाय है। इसका मतलब ये है कि इसे पार्लियामेंट्री एक्ट द्वारा बनाया गया है। तो इसे 2010 में एक एक्ट बनाया गया था, Himachal Pradesh private educational institution act, और इसके अंतर्गत इसकी स्थापना की गई थी। देखिए, ये जो हमारी Himachal Pradesh private education institution regulatory commission है, इसका पर्पज़ ये है कि हिमाचल प्रदेश के जितने भी निजी शिक्षण संस्थान हैं उनकी फ़ीस और उनका कोर्स तय करना है। इसके अलावा इन निजी शिक्षण संस्थानों को नियमानुसार चलाना, स्टाफ का वेतन देना और उनमें कुछ इरेगुलरिटीज़ तो नहीं है उनको चेक करना, ये इस कमीशन का कार्य है। Who has won the Golden Voice title at a competition organized by National Association for the Blind and Golden Shine Trust at Delhi? Delhi में National Association for the Blind and Golden Shine Trust द्वारा आयोजित प्रतियोगिता में गोल्डन वॉइस का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता गया है मुस्कान नेगी द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। तो मुस्कान नेगी द्वारा गोल्डन वॉइस अवार्ड जीता गया है और इस कंपटीशन को ऑर्गेनाइज किया गया था National Association for the Blind and Golden Shine Trust और ये ऑर्गेनाइज किया गया था न्यू दिल्ली में। देखिए, मुस्कान नेगी कौन है? तो अभी जो बाई इलेक्शन हुए हिमाचल प्रदेश में, इसमें इन्हें हिमाचल प्रदेश का यूथ आइकन बनाया गया था। इसके अलावा मुस्कान नेगी अभी PhD कर रहे हैं म्यूज़िक में HPU से और ये हिमाचल प्रदेश के शिमला के रोहडू की चीड़ गांव की रहने वाली हैं। At which place in Kullu district is Budhi Diwali celebrated? Kullu जिले के किस स्थान पर बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है निरमंड में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। देखिए, हिमाचल प्रदेश के कुछ एरियाज़ में और उत्तराखंड की कुछ जगहों पर बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। तो ऐसा माना जाता है जब भगवान राम अयोध्या लौटे थे रावण को हराने के बाद, तो इसकी इन्फॉर्मेशन लेट मिली थी कुछ जगह पर, इसी वजह से बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। और बूढ़ी दिवाली दिवाली से एक महीने बाद जो पहली अमावस्या आती है उस दिन मनाई जाती है। तो हिमाचल प्रदेश में बूढ़ी दिवाली कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में आनी और निरमंड एरिया में, सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के शिलाई, सांगड़ और राजगढ़ एरिया में और शिमला डिस्ट्रिक्ट के चौपाल एरिया में मनाई जाती है। इसके अलावा उत्तराखंड के जौनसार में भी बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। और शिमला के एरिया में जो बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है उसे मशराली और मनशारी के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा जो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के निरमंड एरिया में, निरमंड विलेज में बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है वो भी अमावस को मनाई जाती है, जिसे कहते हैं मागर अमावस। और ऐसा भी माना जाता है कि जो महाभारत का युद्ध था वो इसी दिन शुरू हुआ था, बूढ़ी दिवाली वाले दिन। और इस बूढ़ी दिवाली को एक और तरीके से भी याद किया जाता है कि निरमंड विलेज में दो राक्षस रहते थे, दानव और असुर के इनका नाम था। तो इन दोनों राक्षसों को उस दिन मारा गया था।
और जब इस फेस्टिवल को यानी कि बूढ़ी दिवाली को वहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है तो सबसे पहले शुरू में महाभारत का गुणगान किया जाता है, उसके बाद राजा बलि की पूजा की जाती है, उसके बाद एक स्पेशल टाइप की घास होती है जिसे कहते हैं मुंज घास। मुंज घास के सांप की तरह दिखने वाले दो रस्सियाँ बनाई जाती हैं और इन दो रस्सियों को क्षत्रिय द्वारा काटा जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं अभी इमेज में, ये वो मुंज घास है, ये लंबी सी रस्सी बनाई गई है और ये वो क्षत्रिय हैं जिनके तलवार के द्वारा इसे काटा जाएगा। और जो दानव थे, जो सांप की तरह दिखते थे दानव, उन दोनों को इसी बेसिस पर काटा जाता है, ऐसा इसमें बताया गया है। डिस्कस करते हैं नेशनल और international current affairs. First question is, who among the following has assumed at the charge of the flag officer commanding in chief of Eastern Naval Command? निम्न में से किसने पूर्वी नौसेना कमान के flag officer commanding in chief के रूप में पदभार ग्रहण किया है? देखिए इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि जो हमारा इंडियन नेवी है उसके तीन कमांड हैं। एक तो है हमारा ईस्टर्न कमांड, दूसरा है साउदर्न कमांड और तीसरा है वेस्टर्न कमांड। तो ईस्टर्न कमांड के जो कमांडिंग इन चीफ बने हैं वो बने हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है, विश्वजीत दासगुप्ता। इसके अलावा हर वर्ष नेवी डे मनाया जाता है 4 दिसंबर को। इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। देखिए जब हम नेवी लिखते हैं तो NAVY इस तरह से लिखा जाता है। इसमें टोटल 4 अल्फ़ाबेट हैं, 1 2 3 4, तो 4 अल्फ़ाबेट हैं। तो 4 दिसंबर को नेवी डे मनाया जाता है। इस बार की थीम थी स्वर्णिम विजय वर्ष। स्वर्णिम विजय वर्ष क्यों रखा गया है? क्योंकि वर्ष 1971 में जब बांग्लादेश लिबरेशन वॉर हुआ था तो उस समय इंडियन नेवी ने पाकिस्तान को हराया था। तो 50 वर्ष पूरे कंप्लीट हो चुके हैं इंडियन नेवी की इस्टेब्लिशमेंट किए हुए, यानी कि उस युद्ध में इंडियन नेवी ने पाकिस्तान को हराया था, तो 50 वर्ष पूरे हो चुके हैं। तो इसीलिए स्वर्णिम विजय वर्ष मनाया जा रहा है। देखिए वर्ष 1971 में जब भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध चला था बांग्लादेश को आज़ाद करवाने के लिए, तो उस समय हमारी इंडियन नेवी ने कराची में स्थित पाकिस्तान के 3 नेवी शिप्स को ध्वस्त किया था और इसके लिए ऑपरेशन चलाया गया था, उसका नाम रखा गया था ऑपरेशन ट्रीडेंट, जिसको कमांड किया गया था कोमोडरेट कसारगोड पतना शेट्टी गोपाल राव द्वारा। इनका नाम ध्यान रखिएगा। प्रेजेंट में हमारी नेवी के जो चीफ हैं वो हैं एडमिरल आर हरि कुमार और अभी हाल ही में इन्हें चीफ बनाया गया है इंडियन नेवी का। Who is the author of the book Seven Heroes of 1971? तो इस बुक के लेखक कौन है? इस बुक के लेखक हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, मान अमन सिंह चिन्ना। इसमें से किस संगठन ने पश्चिम बंगाल में बिजली आपूर्ति में सुधार के लिए $135 मिलियन के ऋण को मंजूरी दी है? तो किसने दी है? ये दी है वर्ल्ड बैंक ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। और वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन DC USA में है और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं David Malpass.
चक्रवात जवाद का नाम इसमें से किस देश द्वारा प्रस्तावित किया गया है? देखिए, जब भी एशियन रीजन में कोई भी चक्रवात आता है तो उसके नाम की पहले से लिस्ट तैयार कर दी जाती है कि जब अगली बार चक्रवात आएगा तो उसका नाम कौन सी कंट्री देगा। तो इस बार जो हमारे इंडिया के कोस्टल एरिया है, जैसे कि जो आंध्र प्रदेश और उड़ीसा है, वहाँ पर चक्रवात आया, चक्रवात का नाम था जवाद। तो इसका नाम किसने दिया? तो इसका नाम दिया गया सऊदी अरेबिया द्वारा। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। यहाँ पर इस लिस्ट में देख सकते हैं तो सऊदी अरेबिया द्वारा नाम दिया गया है जवाद इसको, और अगला जो आएगा उसको श्रीलंका द्वारा नाम दिया गया है आसानी, और उससे अगला जो आएगा थाईलैंड द्वारा नाम दिया गया है सितरांग, उससे अगला जो आएगा यूएई द्वारा नाम दे दिया गया है मैंदोस, और उससे अगला जो आएगा वो यमन द्वारा नाम दे दिया गया है मोचा। इस तरह से पूरी की पूरी लिस्ट पहले ही तैयार कर दी जाती है। तो रिसेंटली जो आए थे, जैसे इंडिया के द्वारा नाम दिया गया था उसका नाम रखा गया था गति, और ईरान के द्वारा निवार, उसके बाद बुरेवी, उसके बाद एक आया था ताउते, उसके बाद ओमान के द्वारा नाम दिया गया था यास, और पाकिस्तान के द्वारा गुलाब। तो इन सभी नाम को ध्यान रखिएगा। तो एक तो मैक्सिमम एग्जाम में पूछा जा रहा है म्यांमार के नाम द्वारा जो नाम दिया गया था ताउते का, और इंडिया के द्वारा गति का, ये एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं। निम्न में से किस संस्थान ने मास्टिटिस के इलाज के लिए मास्टीरल जेल नामक पॉली हर्बल दवा विकसित की है? देखिए, एक डिजीज़ होता है जिसको बोलते हैं मास्टिटिस, और मुख्य रूप से जो स्तन वाला एरिया होता है वहाँ पर ये डिजीज़ होता है। तो इसके लिए पॉली हर्बल दवा विकसित की गई है और काफ़ी अच्छी अचीवमेंट है हमारे लिए ये। और ये जो पॉली हर्बल दवा है इसका नाम रखा गया है मास्टिरल जेल। तो जो मास्टिरल जेल है ये नाम रखा गया है, तो किसके द्वारा बनाया गया है? तो ये बनाया गया है नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन के द्वारा, और नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इसका हेडक्वार्टर है अहमदाबाद में। Reckoning with the US role in global ocean plastic waste शीर्षक वाली रिपोर्ट के अनुसार विश्व में वैश्विक प्लास्टिक कचरे में निम्नलिखित में से कौन सा देश सबसे बड़ा योगदान करता है? देखिए, एक रिपोर्ट है जिसका नाम है reckoning with the US role in global ocean plastic waste. इस रिपोर्ट के अनुसार एक कंट्री ऐसी है जो सबसे ज़्यादा प्लास्टिक वेस्ट प्रोड्यूस करता है और मुख्य रूप से ओशन में इसे डंप किया जाता है और इससे जो हमारे समुद्र हैं उन्हें पॉल्यूट किया जा रहा है। तो कौन सा ये देश है? तो सबसे ज़्यादा जो प्लास्टिक है वो प्रोड्यूस किया जा रहा है वो किया जा रहा है यूएसए के द्वारा, और सबसे ज़्यादा ओशन जो है इन्हीं के द्वारा पॉल्यूट किए जा रहे हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। और ये कहा गया इस रिपोर्ट के अनुसार। रिपोर्ट का नाम भी ध्यान रखिएगा, reckoning with the US role in global ocean plastic waste. निम्नलिखित में से किस बैंक ने यूरोप स्थित भुगतान और लेन देन सेवा फर्म वर्ल्ड लाइन के साथ साझेदारी की घोषणा की है? तो कौन सा बैंक है? यह है कोटक महिंद्रा बैंक। तो यूरोप की एक फर्म है जिसका नाम है वर्ल्ड लाइन, तो इसके साथ अभी ये पार्टनरशिप करेंगे।
निम्नलिखित में से किस शहर में 25 नवंबर से 10 दिसंबर तक 64वां राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है? तो कहाँ किया जा रहा है? ये किया जा रहा है भोपाल में। भोपाल जो है मध्य प्रदेश की कैपिटल है। Who is appointed as the chairman of Indian Tourism Development Corporation? Bharat पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इमेज देख के आप पहचान गए होंगे, इनका नाम है Sambit Patra. Option A correct answer है। हाल ही में ट्रैक्टर और कृषि उपकरणों की खरीद के लिए किसानों को सह ऋण देने के लिए निम्नलिखित में से किस भारतीय बैंक ने अदानी कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड यानी कि अडानी कैपिटल के साथ एक समझौता किया है? देखिए, ट्रैक्टर और कृषि उपकरणों की खरीद के लिए जब भी किसानों को ऋण चाहिए होगा तो अगर वो अदानी कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड के साथ ऋण लेना चाहते हैं तो एक बैंक है जिन्होंने की पार्टनरशिप की है इस लिमिटेड कंपनी के साथ। तो कौन सा बैंक है? वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और अदानी कैपिटल प्राइवेट लिमिटेड दोनों मिलकर अगर किसी भी किसान के द्वारा ट्रैक्टर और कृषि उपकरण के लिए ऋण लेना है तो इनसे ले सकते हैं, तो ये लोन देंगे उनको। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो चेयरमैन हैं वो हैं दिनेश कुमार खारा। किस भारतीय राज्य ने अपने दो शहरों में पुलिस कमिश्नरी प्रणाली लागू करने की घोषणा की है? देखिए, जब भी किसी जगह पर किसी शहरों में पुलिस कमिश्नरी जो सिस्टम है उसे लागू किया जाता है, उसका मतलब ये है कि जो भी वहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं यानी कि डीएम, जिसे कि हम डीसी भी कहते हैं, तो उनको अरेस्ट वारंट जारी करने की पावर मिल जाती है। तो वो किसी के खिलाफ भी अरेस्ट वारंट जारी कर सकते हैं और उसे अरेस्ट कर सकते हैं, उसे कहते हैं पुलिस कमिश्नरी प्रणाली। तो भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जिनके द्वारा अनाउंसमेंट की गई है कि उसके दो शहरों में अब इस प्रणाली को लागू किया जाएगा? तो ये किया जाएगा मध्य प्रदेश के दो शहरों में। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं Mangubhai C Patel. Who is the author of the book Democracy Politics and Governance? Democracy Politics and Governance पुस्तक के लेखक कौन है? तो कौन है? इसका correct answer option C doctor A Surya Prakash. Which of the following countries has pledged to end child marriage by 2030? इनमें से किस देश ने 2030 तक बाल विवाह को समाप्त करने का संकल्प लिया है? किसने लिया है? ये लिया है साउथ सूडान ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। साउथ सूडान ये एक अफ्रीकन कंट्री है। अगर मैप में देखें, यहाँ देखिए, यहाँ पर है हमारा इंडिया और यहाँ पर है साउथ सूडान। साउथ सूडान की कैपिटल है जूबा और इनकी करेंसी है साउथ सूडानीज पाउंड। तो याद रखिएगा 2030 तक जो चाइल्ड मैरिज है उसे ख़त्म कर दिया जाएगा साउथ सूडान में। ये थी हमारी डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। टेलीग्राम पे सर्च कीजिए himachal success book और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.